पांच्रा जम्मे विधान सुभा चुनाव को लेकर आज हो सकता है फैसला हेल्थ मिनिस्टरी के साथ चुनाव आयोग की बैठक जारी, कुरोना और वैक्सिनेशन की जानकारी ले रहा है आयोग सुभे 11 बजे से हो रही है चुनाव आयोग और स्वास्त मंत्राले की बैठक बैठक में स्वास्त सचेव और नीती आयोग सदस्वी के पॉल भी रहेंगे मौजूद बीजेपी अध्यक्ष जेपी नडडा का दो दिन का बंगाल दौरा रद कुरोना के बढ़ते संक्रमन की वज़े से पैसला कुरोना के चलते 36 गर सरकार ने रायपूर में होने बाली स्वचिता रैली स्थागित की सभी सार्वजने का रिक्रमों पर भी अगले आदेश तक लगाई रोक पीम की सुरक्ष में चूक को लेकर पंजाब की गवर्नर से मिला बीज़ेपी नेताओं का डेलेगेशन डेलेगेशन ने पंजाब बीज़ेपी के अध्यक्ष अश्विनी शर्मा शामिल आश्विनी शर्मा ने बीज़ेपी कारिकरताओं को रोकने का लगाया आरोप कहा राज्य सरकार की सहमती से किस अलग अलग जगाहों पर बैठाए गए प्रदर्शन कारी पीएम मोदी की सुरक्षा में चूक का मुद्दा पहुंचा सुप्रेम कोर्च चूक की जाच कमिटी में पंजाब के जस्रिस अनुराग वर्मा और प्रमुख ग्रह सचिव भी शामिल पीएम मोदी की सुरक्षा में चूक पर ग्रे मंत्राले सख्त पंजाब सरकार से मांगे रिपोर्ट जवाब दे ही तैय कर आक्शन लेने को कहा क्री मंत्री आमित शाह ने कहा पीएम की सुरक्षा में तिला परवाही स्वीकार नहीं कॉंग्रिस के आला नेताओं से माफी मांगने को हा पीएम मोदी के फिरोपपुर से लॉटनी के बाद किसान प्रदेशन कारियों ने मनाया जच्च ने कहा मोधी को रैली नहीं करने दी यहां से भगाया किसान प्रदेशनकारी ने माईक पर लोगों को किया सुम्बोधित कहा मोधी ने आपकी सामने गाड़ी दिकीले BKU करांतिकारी गुट के पंजाब अध्यक्ष सुर्जीत कुमार फुल ने भी अपने Facebook पेज पर साथियों को बढ़ाई दी कहा PM को वापिस लोटने को किया मजबूर आज पंजाब प्रदेश अध्यक्ष की अगुवाई में BJP नेताओं का प्रतेनिधी मंडल गवर्नल सुमिरे का PM की सुरक्ष में चूक का मामला उठाएगा केंद्रे मंत्री गजेंद्र सिंग शेखावत का चन्नी सरकार पर निशाना कहा PM के सुरक्ष में चूक पंजाब सरकार की विफलता राज्य सरकार और पुलिस के मिले भगत करार दिया गजेंद्र सिंग शेखावत ने कहा अनरकल बयान बाजी कर रही है पंजाब के सीम, जेपीटे सीम और ग्रेमाच्टी हालके डर से कॉंग्रिस ने रची सास विश गुनेगारों के खिलाफ कारवाई करे चन्नी सरकार पीम की सुरक्षा में चूक को लेकर प्रिलाद जोशी ने चन्नी सरकार को गेरा कहा कॉंग्रिस और पाकिस्तान के मिले भगत से बॉर्डर पर प्रधान मंत्री को रूखने पर मजपूर किया लखनव में फैमली कोच के बाहर वकीलों ने जलाया पंजाब के सीम चन्नी का पुतला पीम का काफिला रोके जाने पर जदाई नाराज की प्रिधार मंत्री की सुरक्षा में चूक पर कारवाई फिरोसपूर के सस्पी हर्मन हंस को सस्पेंट किया देश में कोरोना की हाहा कारी स्वीट 24 गंटे में सामनियाए करें बिगिं कानबे हसार नए केस देश में कोरोना का संक्रम अंतर 6.94 फीसद 24 गंटे में 325 संक्रमितों की मौत केंदरे स्वास्त राज्य मंत्री डॉक्टर भारत प्रवीन पवार को भी हुआ कोरोना खुद को घर में किया आइसुलेट देश में ओमिक्रॉन की कुल संक्या बढ़कर 2630 हुई महराश्टर में सबसे ज़ादा 797 और दिली में 465 मरेज कुरोना को दीखते हुए अटारी में बीटिंग रिट्रीट सुमाहरों में आम लोगों की एंट्री पर रोग बीस अफ ने ततकाल प्रभाव से रगाई रोग महराश्टर में कुरोना का महाविस्पोर जारी एक दिन में चवालिस वीसद पढ़े केस 24 गटे में 26,500 अर्थिस संक्रमित शिवसीन सांसर धेवन तुकराम गोट से हुई कुरोना संक्रमित माल लक्षन दिखने के बाद बुदवार को कराया गया टेस्ट महराश्टर के मौल शिरफ से बीजिपी के विधायकराम सत्पुते कोरोना संक्रमित सत्पुते ने खुद को आइसुलेट किया बीजे वाई एम के राश्टरी उपाथियक्ष भी है महराश्टर के पूर्वामंत्री बाबसिद्गी कोरोना पॉसिटिव हल के लक्षन के वज़े से खुद को घर में ही किया आइसुलेट मौंबई के अंधेरी में को लोगों को कोरोना संक्रमन का नहीं है डर बस टैंच पर यात्रियों के लंबी कतार, सोशल डिस्टेंसिंग के उड़ी धजियां बिना मास्क के नज़र आए लोग कॉल्टेलिया क्रूस पर अब तक कुल 205 लोग कोरोना से संक्रमित 149 और यात्रियों के रुपोट आए पॉसिटिव मुंबई में डॉक्टर्स पर भी तूट रहा है कॉरोना का कहर पिछले तेर दिन में करेब 282 डॉक्टर पाए गए पॉसिटिव महराश्च्र सरकार्ड फिला लॉक्डाउन से किया इनकार सोभी कॉलेज और युनिवर्सिटी 15 फर्वरी तक बंद एग्रिकाल्च्रल युनिवर्सिटी को छोट दिली में कॉरोना केस में भारे बढ़ोतरी एक दिन में 10,000 से ज़्यादा मामले साथ महिने बाद चूचा रिकॉर्ड 24 घंटे में 8 लोगों की गई जान दिली को कॉरोना से रहत नहीं स्वास्ट मंतरी स्वतेंद्र जैन के मुताबिक आज भी 14,000 के करीब आएंगे केस पॉसिटिविटी रेट 14 फीसद तक पहुँचेगा स्वतेंद्र जैन ने कहा दिली में लॉकडाउन की जरूरत नहीं तीन दिन बाद अगले कदम के बारे में फैसला करेगे दिली सरकार एक सीमा के बाद कीस रुखने की जिताई उमीद दिली में नाशनल इजोलोजिकल पार्क अस्थाय रूप से बंद कोरोना की बढ़ते सुक्रमन को देखते हुए फैसला दिली सरकार ने अपने सुभी करमशारियों की छुटिया रदगी केवल मेडिकल अफकाश ही मिलेंगे नाशनल म्यूजियम की सुभी ग्यालोरी को अगले आदेश तक बंद किया गया म्यूजियम की सुभी वेभाग कुविड गाइडलाइन्स के अनुसार खुलेंगे हर्याना सरकार्नी गुरुग्राम फरीदाबाद सुमेथ 11 जिलों को घोशित किया रेड जोन में पर्शिम बंगाल में भी कुरोना के 14,000 से ज्यादा नए मामली 24 किंट में 17 लोगों की मौत टीमसी सांथवद बीमी चकरवर्ती कुरोना संक्रमित खुद को हूम आइसूलेशन में रखा कहा जॉक्टर्स की सलहा ले रही हूँ आईटी गुआहाटी में कोविट के साथ मामली कैंपुस को कंटेनमेंट जोन घुशित किया गया जारकन के डीजी, एडीजी, रैंक के 150 पुलिस के अधिकारी कुरोना संक्रमित प्रशासन दी जानकारी लखनों में सीम योगी ने नए तहसीलदारों को नियुक्ति पत्र दिये असिस्टन टीचर्स को भी अपॉइन्मेंट लेटर दिया मुख्यमंत्री योगी ने कहा चैन प्रक्रिया को सुमैसी मा के अंतर पूरा किया गया चैन में किसी भी प्रकार की सिफारिश लें देन था या किसी भी प्रकार का भेदभाव नहीं हुआ जमु कश्मीर के बैशनों देवी में आज से यात्रा फिर शुरू, हेलिकॉप्टर से वाए भी शुरू, बुदवार को भारी बर्फबारी की बज़े से किया गया था बंद कई जगे लैंड स्लाइट के कारण जमु श्रीनगर नाशनल हाईवे बंद बर्फबारी के कारण मुगल रोट श्रीनगर करगिल हाईवे पर भी रोका गया ट्राफिक उतर भारत में कई जगहों पर बर्फ बारी जारी, मनाली में आस्मान सबर्फ से बर्फ किफाही, स्वैलानियों ने उठाया आनंद